दीवानी परीसर से लाबता हुई मैला दिवक्ता का शव गोरहा नहर से रजपुरा नहर से बरामत हुआ दिवक्ता के पती ने शिनात अपनी पतनी मोहिनी के रूप में की पुलिस ने शव का पोस्माटम कराया पोस्माटम रिपोर्ट में जो परिडाम आये बेहत चौकाने वाले हैं महिला अदिवक्ता मोहिनी हत्याकार ने सभी को जबचोर कर रख दिया है मोहिने के शरीर पर चोट के मामूली निशान दिखाया गया है नहर में डालने के बाद पेट के अंदर कोई पानी नहीं पाया गया शरव दो से तीन दिन पुराना बताया जा रहा है जबकि शरव 28 घंटे बाद ही गोरहा नहर से पुलिस ने बरामत किया था मौत के बाद महिला के शरव को हेट बॉक्स में रखे जाने का भी जिक्र किया गया है थाना कोथवाली कासगंज पर महिला अधिवक्ता श्रीमती मोहिनी तोमर की हत्या के संबंध में उनके पती की तहरीर पर 6 नामजद अभ्यूक्तों के विरुत अभ्योग पंजत्रत किया गया था कासगंज पुलिस वारा सभी नामजद अभ्यूक्तों को गिरफ्तार कर लिया लिया है अगरे बधानिक कारवाई की जा रहे है